थोड़ा Streamers च स्वागत है। आप सबने सही सोचा, Punjab में एक कहावत है, एक पंजाबी बिना Makki ki Roti और साग उस प्रकार होता है जैसे जल बिन मछली। तो आज हम Makki ki Roti तो ज़रूर बनाएंगे, पर एक Twist के साथ। video अंत तक ज़रूर देखें क्योंकि बिगनर्स के लिए ये Roti बनाना बहुत आसान होगा। आइए शुरू करते हैं। सबसे पहले आपको ये recipe बनाने के लिए केवल चार इंग्रेडिएंट्स चाहिए। Makki का आटा, Methi या कोई भी साग, नमक, तेल। अगर आप लहसुन खाते हैं तो वो भी ले सकते हैं। अब बढ़ते हैं recipe की ओर। साग के पत्तों को अच्छे से धो लें। Makki का आटा, स्वाद अनुसार नमक और अगर आपने लहसुन लिया है उसको अच्छे से काट कर एक साथ मिला लें। धीरे धीरे हल्का गर्म पानी डालते हुए इसे गूंद लें। जब तक ये कुछ ऐसा ना दिखने लगे। ये देखिए, अब इस गूंदे हुए आटे के गोले बना लें। अब हम इसे बेलने के लिए एक प्लास्टिक शीट लेंगे, उस पर थोड़ा पानी लगाएंगे ताकि वो चिपके ना, और एक गोले को इस प्रकार प्लास्टिक शीट के बीच में रखकर बेलेंगे। बिगिनर्स के लिए ये बेहद ही आसान तरीका है, ज़रूर ट्राई कीजिएगा और हमें कमेंट सेक्शन में भी ज़रूर बताइएगा। गैस को सिम पर रखकर इसे तेल लगाकर सेकेंगे। दोनों तरफ से अच्छे से सेकिएगा। अच्छे से सेकने के बाद ये कुछ ऐसा लगेगा। अब आपका ये Makki ki Roti और साग का ट्विस्टेड वर्जन रेडी है। इसे Malai, Butter या अचार के साथ खा सकते हैं और गरम-गरम खाइएगा, मज़ा आ जाएगा ठंड के भी सीज़न में। Thank you for watching. Do like, share and subscribe.